BJP के राष्ट्रीय मीडिया प्रमुख और राज्यसभा सांसद Anil Baluni जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। सर, एम्स को लेकर लगातार प्रयास किया जा रहा था और अब कैबिनेट की मंजूरी भी मिल गई है। कितनी बड़ी सफलता उत्तराखंड के लिहाज से है?
देखिए, बहुत बड़ी उत्तराखंड के लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। उत्तराखंड के लोगों के लिए वाकई उत्सव का समय है और यही डबल इंजन का कमाल है कि एक उत्तराखंड अपेक्षाकृत छोटा सा राज्य है, उसके बावजूद दो दो एम्स हमारी सरकार ने उनको वहाँ दिए हैं। और लगातार उत्तराखंड के अंदर स्वास्थ्य सुविधाओं में सुधार करना, लगातार उत्तराखंड के अंदर अन्य सुविधाओं में सुधार करना, इसके लिए हम कृत संकल्प हैं। हम उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी, उनकी पूरी कैबिनेट को साधुवाद देते हैं कि उन्होंने जमीन के मामले को सुलझा दिया है। जल्दी इस पे काम शुरू हो जाएगा, एक अच्छा एम्स बन के खड़ा होगा, कुमाऊं मंडल के जो हमारे भाई बहन हैं उनका इलाज हो पाएगा। उत्तराखंड में सारे इलाके में जो जो सुविधाएं हम लोग दे सकते हैं, वहाँ के जीवन को सरल करने के लिए जो जो कर सकते हैं, वहाँ अच्छी से अच्छी सुविधा देने के लिए कर सकते हैं, उसके लिए हम लोग काम कर रहे हैं और आने वाले समय में उत्तराखंड को श्रेष्ठ राज्य बनाने के लिए काम कर रहे
सर, इसके साथ ही आप कई मुहिम भी चला रहे हैं और जो लोग उत्तराखंड से बाहर जा रहे हैं, आपको लगता है कि जो योजनाएं, जो सुविधाएं दी जा रही हैं, उसके बाद लोग जो वापस आ रहे हैं वो नहीं आएंगे, उत्तराखंड में ही रहेंगे?
हैं। देखिए, ये जो एक दूसरा एम्स बनाया जाना है, जो ट्रेन के ऊपर तेजी से रेल की पटरी पर काम हो रहा है, जो रोड्स के ऊपर तेजी से काम हो रहा है, जो एयर कनेक्टिविटी पे तेजी से काम हो रहा है, वहाँ स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए हम लोग काम कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि सुविधाएं लोगों तक पहुंचे, जिससे लोग पलायन करने से थोड़ा गुरेज करें, लोग को पलायन करने की जो अपनी प्रवृत्ति को थोड़ा धीरे कम होगी उससे। तो हमारे लोगों की ये कोशिश है, हम लोग चाहते हैं कि लोगों को सुविधाएं मिले जिससे कि वे बाहर जाने की सोचे नहीं और अच्छा से अच्छा उनका जीवन उत्तराखंड के अंदर ही। कोई भी अपना घर नहीं छोड़ना चाहता है, कोई भी व्यक्ति मुसीबत में ही अपना घर छोड़ के जाता है। हम सब लोगों ने अपना घर, अपना गांव इसलिए छोड़ा क्योंकि वहाँ हमको बिल्कुल कोई सुविधाएं नहीं हो रही थी। तो इसलिए आने वाली पीढ़ी के लिए हम लोग जरूर चाहेंगे कि उनको और सुविधाएं मिल सके, जिससे कि उत्तराखंड में पलायन की समस्या को रोका जा सके।
इससे हटकर एक सवाल कि सर, मानसून सत्र चल रहा है, दसवां दिन है आज, लगातार विपक्षी पार्टियों का हंगामा जारी है, किस तरह से आगे सदन की कार्रवाई चल पाएगी?
देखिए, विपक्ष जो है वो चर्चा करने के मूड में नहीं है। विपक्ष अपनी भूमिका भूल चुका है। विपक्ष को सवाल पूछने थे, विपक्ष को हम लोगों से कड़े से कड़े सवाल, तीखे से तीखे सवाल पूछने चाहिए थे, लेकिन विपक्ष का मन सवाल पूछने में नहीं है। विपक्ष का सवाल, विपक्ष केवल हंगामा करना चाहता है और विपक्ष चाहता है कि किसी तरीके से संसद ना चले, क्योंकि जब संसद चलेगी हम अपने जो जो वो लोग कह रहे हैं उनका जवाब देंगे। और हमारे पास, हम तर्क में मजबूत है, हमारे पास सारी चीजें, पूरा विश्व आज जिस तरह से आर्थिक संकट में है, हिंदुस्तान बेहतरीन तरीके से उस संकट से निकला है। आज पूरा विश्व जिस तरह से कोरोना से डगमगा गया, हिंदुस्तान ने बहुत अच्छा उस पर काम किया। तो हमारे पास हर चीज कहने के लिए है, लेकिन विपक्ष सुनने की ताकत नहीं रख पा रहा है, विपक्ष चर्चा नहीं कर पा रहा। और हम तो कहते हैं विपक्ष अपना धर्म निभाए, आए हमसे कड़े सवाल पूछे, हम उनके जवाब देने के लिए तैयार हैं।
बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए। कैमरा पर्सन राहुल के साथ स्वाति पाठक, भारत समाचार, दिल्ली।